एक छोटे से गांव में दो दोस्त एक साथ रहा करते थे, Rudra और वरुण। Rudra एक ऑफिस में जॉब किया करता था और वो पैसे कमाया करता था, जबकि वरुण को कोई भी नौकरी नहीं मिली थी, वो नौकरी की तलाश में था। एक दिन वरुण का दोस्त वरुण से कहता है, अरे भाई वरुण, मेरी बात तुम सुनो और मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम नौकरी ढूंढ लो, वरना तुम्हें फ्यूचर में बहुत ही तकलीफ होगी। तो वरुण कहता है, ठीक है ठीक है यार, मैं जल्दी नौकरी ढूंढ लूँगा। इसके बाद एक दिन Rudra की ऑफिस में Rudra का बॉस Rudra से कहता है, सुनो Rudra, हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, इसलिए हम तुम्हें कंपनी से निकाल रहे हैं। इतना कहकर वह लोग उन्हें कंपनी से निकाल देते हैं। इसके बाद Rudra अपने घर पे आता है और कहता है, अरे यार मेरी बात सुन, मुझे मेरी बॉस ने ऑफिस से निकाल दिया है, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि हम लोग अभी यहाँ पे कैसे जिएंगे, हमारे पास तो कुछ ही पैसे बाकी है। Rudra तुम मेरी बात सुनो, तुम दूसरी ऑफिस में नौकरी के लिए अप्लाई करो। तो Rudra कहता है, नहीं नहीं, अब मैं नौकर नहीं बनना चाहता, अब मैं मालिक की तरह काम करूँगा, इसलिए हम लोग खुद का कोई बिजनेस करेंगे। ये सोचकर वे लोग एक छोटा सा स्टॉल खोलते हैं खाने का, जिसमें वे लोग लोगों को बिरयानी बनाकर बेचा करते थे। एक दिन वहाँ पे एक कपल आता है और वे लोग उनसे बिरयानी खरीद कर खाते हैं। वे लोगों को वो बिरयानी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इसीलिए वे लोग उन्हें बहुत ज़्यादा पैसे देते हैं। इस तरह से Rudra और वरुण अपना बिजनेस करते हुए खुशी-खुशी रहने लगते हैं।